हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-10 का Lesson-6 पढ़ने वाले हैं, जिसके अंदर में हम बात करेंगे हड़प्पा बस्तियों का विस्तार और संरचना के बारे में। हड़प्पा बस्तियों का विस्तार किस प्रकार से हुआ, उनकी संरचना किस प्रकार की थी, इसके बारे में हम डिटेल में समझेंगे। इस पूरे लेसन के अंदर में एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनकर आता है, जिस क्वेश्चन के अंदर में पूछा जाता है कि हड़प्पा सभ्यता के बस्तियों का विस्तार को समझाइए, संरचना को बताइए, किस प्रकार से उनकी विस्तार हुआ, किस प्रकार से उनकी संरचना थी उसको बताइए। या फिर क्वेश्चन को कई बार घुमाकर इस तरीके से पूछा जाता है, हड़प्पा सभ्यता की जो बस्तियां थी उसके अंदर में जो स्थानों का उपयोग किया गया घरेलू और गैर घरेलू संदर्भ में समझाइए। किस तरह से कोई भी जगह होता है उसका घरेलू संदर्भ में उपयोग हुआ और किस तरह से गैर घरेलू संदर्भ में उपयोग हुआ उसको बताइए। इस तरीके से भी क्वेश्चन घुमाकर पूछा जाता है, पर सबका आंसर ऑलमोस्ट एक ही रहता है, तो आपको थोड़ा ध्यान से पढ़ना है और समझना है कि कहाँ पर किस तरीके से आप आंसर एक्सप्लेन कर सकते हो और अच्छे नंबर ला सकते हो। चलिए हम अपना वीडियो को स्टार्ट करते हैं और समझते हैं इस लेसन को, हड़प्पा सभ्यता के विस्तार और संरचनाओं को। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले यहाँ पे दो रिक्वेस्ट रहेंगी सभी व्यूवर्स से जो भी हमारे वीडियो को देख रहे हैं। पहला रिक्वेस्ट यही रहेगा दोस्तों आपसे कि आप हमारे चैनल को The E Nub को जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि आपके एक एक सब्सक्राइब से हमें मोटिवेशन मिलता है कि हम और अच्छे से मेहनत कर पाएँ और आप तक वीडियो लेकर आएँ। और सब्सक्राइब करने का भी रीज़न ये रहता है कि आपके एक एक सब्सक्राइब से हमें आगे बढ़ने में मदद मिलता है और हम मोटिवेट होते हैं और अच्छे से वीडियो को बना पाते हैं और अच्छे से मेहनत कर पाते हैं आपके लिए। दूसरा ये है दोस्तों रिक्वेस्ट आप सभी व्यूवर्स से कि जितने भी ये वीडियो पीडीएफ के अंदर में, आप वीडियो के अंदर में जो भी पॉइंट्स देख रहे हो आपके बुक से लिए गए हैं, तो अपना नोटबुक साथ में लेकर बैठे जिससे आप इंटरलिंक कर सके कि यहाँ से ये पॉइंट उठाया गया और आप अच्छे से समझ पाएंगे, ईजिली आप कनेक्ट कर पाएंगे और समझ पाएंगे। ठीक है, तो अपना नोटबुक साथ में लेकर बैठे और नोट डाउन भी करते जाएँ। वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कीजिए। ठीक है, The E Nub के नाम से टेलीग्राम ग्रुप है, वहाँ से आपको ये पीडीएफ भी मिल जाएगा। चलिए हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों मैं बात करूँ हड़प्पा सभ्यता की, तो हड़प्पा सभ्यता क्या है, इसको प्राचीनतम सभ्यता के तौर पे जाना जाता है, विश्व की प्राचीनतम सभ्यता जो साहित्यिक स्रोत के रूप में उपलब्ध नहीं है। साहित्यिक स्रोत के रूप में क्या, किसी भी जब हम इतिहास को स्टडी करते हैं तो इतिहास को स्टडी करने के लिए जो प्रमुख स्रोत होते हैं वो दो तरह के होते हैं। पहला स्रोत होता है साहित्यिक, जिसके अंदर में कोई भी ग्रंथ आ जाते हैं, कोई भी लिखी हुई चीज़ जो होती है ना रिटर्न में, उसको हम साहित्यिक स्रोत के अंदर में मानते हैं। कोई भी अभिलेख हुआ जो राजा महाराजा द्वारा लिखवाए गए वृत्तांत हुए, ठीक है, यात्रा वृत्तांत हुए, बायोग्राफी हो गई, कुछ भी हो गया ना, उपन्यास जैसा कुछ भी, कहानी, किस्से कहानी, कुछ भी, बिल बुक कुछ भी हो गया, तो उसको हम साहित्यिक स्रोत के अंदर मानते हैं, जिसके अंदर में रिटर्न में कुछ चीज़ हो। पर हड़प्पा सभ्यता के अंदर में वो चीज़ें नहीं मिलती हैं। और इतिहास को समझने के लिए जो दूसरा संदर्भ होता है वो पुरातात्विक संदर्भ होता है। पुरातात्विक संदर्भ में मतलब क्या, फिजिकली कोई चीज़ मिले हमें, फिजिकली कोई अवेलेबल हो जिसका भौतिक अवशेष प्राप्त हो हमें, कोई इमारत मिला, कोई मृत भांड मिला, कोई शवदाह मिला, कोई कुछ भी मिला, ठीक है, कोई मनके मिले, वो जो भी चीज़ है ना, सिक्के विक्के मनके, उनकी इमारत, ईंट पत्थर कुछ भी, वो क्या है, भौतिक अवशेष के रूप में हमें मिले, ठीक है, उसको हम पुरातात्विक स्रोत के रूप में हम स्टडी करते हैं। और हड़प्पा सभ्यता की स्टडी के लिए हमें पुरातात्विक आधार पर ही स्टडी करते हैं। हड़प्पा सभ्यता की जो जानकारी के प्रमुख स्रोत हैं वो पुरातात्विक स्रोतों को माना जाता है। यहाँ पे देखा क्या जाता है, हड़प्पा के अंदर में जो बस्तियों का विस्तार था, जो विस्तृत क्षेत्र में फैलाव था, ठीक है, वो नहीं था लिमिटेड क्षेत्र में नहीं था कि यहीं पर हड़प्पा सभ्यता एंड हो गया, ये नहीं देखा गया। यहाँ पे जिसका फैलाव बहुत बड़ा माना जाता है। नगरों के अध्ययन के अंदर में हम पढ़ते हैं कि किस तरह से हम नगरों को स्टडी कर सकते हैं, तो यहाँ पे जनसंख्या घनत्व के आधार पर, विशाल स्मारक भवनों के आधार पर, श्रम संगठन, शिल्प उत्पादन आदि के आधार पर नगरों का अध्ययन किया गया और नगरों की विशेषता भी ये डिफाइन करती हैं। हड़प्पा बस्तियां की जब हम बात करते हैं कि इस तरह फैलाव था उनका, तो पंजाब, सिंध और उनकी सहायक नदियों के किनारे और सौराष्ट्र, गुजरात सौराष्ट्र के कच्छ में इस हड़प्पा सभ्यता का पूरा फैलाव माना जाता है। पंजाब और सिंध का जो एरिया था वहाँ पर फैलाव था, उनकी सहायक नदियों के किनारे किनारे हड़प्पा सभ्यता का फैलाव था। गुजरात और सौराष्ट्र के कच्छ में भी हड़प्पा सभ्यता के बस्तियों का फैलाव देखने के लिए मिलता है। नगरीय केंद्रों की संरचना हड़प्पा सभ्यता के नगरीय व्यवस्था के अंदर में, बस्तियों की व्यवस्था के अंदर में देखने के लिए मिलता है, जहां पर केंद्रीकरण व्यवस्था मतलब एक सेंट्रलाइज करके बनाया गया, जैसे उसके आसपास की व्यवस्था ज़्यादा विकसित होती थी, किसी को केंद्र मानकर बनाया जाता था। किला और दुर्ग नगर का निर्माण किया गया। किला क्या होता था कि बड़े बड़े किले का निर्माण राजा महाराजा जैसे, दुर्ग नगर मतलब ऊंचाई पे रहने लिए के लिए एक ऊंचाई स्थान पर, ऊंचा स्थान पर दुर्ग किला जैसे नगरों का निर्माण किया जाता था। किलेबंदी की व्यवस्था हमेशा रखी जाती थी हड़प्पा सभ्यता के अंदर में। किलेबंदी का मेनली पर्पस क्या रहता था कि सुरक्षा से बचाव करना, ठीक है, कोई भी आक्रमणकारी से बचाव करने के लिए सुरक्षा के पर्पस से हमेशा किलेबंदी का पैटर्न अपनाया जाता था। आगे हम पढ़ते हैं इसके हड़प्पा सभ्यता के विस्तार किस प्रकार से हुआ, बस्तियों का विस्तार किस प्रकार से हो रहा था। तो हड़प्पा बस्तियां, जब हड़प्पा बस्तियों की जब हम बात करते हैं तो भारतीय उपमहाद्वीप में उत्तर पश्चिम भाग में ये स्थित है। सारी जो बस्तियां हैं उत्तर पश्चिम भाग में स्थित है। अधिकांश बस्तियां जो है पंजाब और सिंध में है। आज के समय में जो सिंध है वो पाकिस्तान के अंदर में पड़ता है। सहायक नदियों की घाटी जो है कौन कौन सी थी, तो सतलुज, यमुना दोआब में स्थित पूरा ये क्षेत्र था। सतलुज और यमुना दोआब के क्षेत्र में ये पूरा स्थित एरिया माना जाता है। बस्तियों का फैलाव जो था गुजरात, कच्छ, सौराष्ट्र, पंजाब, पर्वतीय तराइन और उत्तर पूर्वी अफगानिस्तान तक फैलाव इसका हो रखा था। नदी के आसपास का जो क्षेत्र था वो अत्यधिक विकसित था। इसका सबसे बड़ा रीजन क्या रहता था कि पानी की आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए भी नदी के आसपास का क्षेत्र को ज़्यादा विकसित किया जाता था, उसके पास ही बसावट बनती थी। ठीक है, गैगरी पोलिस करके एक इतिहासकार आते हैं पुरातात्विक विभाग के, वो यहाँ पे मानते हैं कि रावी नदी के तट पर हड़प्पा के समीप बसावटों में कमी रही होगी। उनका मानना था कि रावी नदी के तट पे, जैसे बाकी नदियों के किनारे पे जो हड़प्पा सभ्यता था वो बहुत ज़्यादा फला फूला, बहुत ज़्यादा विकसित, वहाँ पे घनी आबादी थी, पर रावी नदी के तट पे ऐसा नहीं था। इसका मेन रीज़न ये माना गया कि यह क्षेत्र कृषि की अपेक्षा पशुपालन और चारगाह के लिए अधिक अनुकूल था। ये जो क्षेत्र था पूरा रावी नदी के किनारे वाला जो क्षेत्र था, वहाँ पे कृषि की व्यवस्था उतनी अच्छी नहीं थी। पशुपालन और चारगाह जो जानवर को चराया जा सके वहाँ उनकी व्यवस्था अच्छी थी, उसके लिए अनुकूल थी, जिसके कारण से यहाँ पर बसावटों में कमी देखी गई। मोहनजोदड़ो, हड़प्पा और गंग गनवेरीवाल, राखी गढ़ी में आदि बसावटें यहाँ पे देखने के लिए मिलती है। ये जगह है जहाँ पे मोहनजोदड़ो के अंदर में हड़प्पा का मिलता है विस्तार। हड़प्पा के अंदर में देखा गया, गनवेरीवाल में देखा गया, गाड़ी राखी गढ़ी में देखा गया, और भी बहुत सारी जगह जहाँ पे हड़प्पा सभ्यता के बस्तियों के साक्ष्य में देखने के लिए मिलते हैं और अधिक मात्रा में देखने के लिए मिलते हैं। अगर हम आगे बात करें तो हड़प्पा नगरों की संरचना किस प्रकार की थी, किस प्रकार से हड़प्पा के नगरों की संरचना की गई, उनके स्थान, दीवार और चबूतरों के बारे में हम डिस्कस करें तो ज़्यादातर जो साक्ष्य थे वो मोहनजोदड़ो से प्राप्त होते हैं और प्रमुख नगर के तौर पे मोहनजोदड़ो को ही माना जाता है। यहाँ पर जो नगरों का जो प्रमाण मिलता है वो कुछ इस प्रकार से मिलता है कि ये दो टीलों के बेसिस पे बनाए गए थे, जो दोनों टीलों के बीच का डिफरेंस होता है डेढ़ सौ किलो, डेढ़ सौ मीटर के क्षेत्र में पूरा ये अलग किया गया था, दोनों को बांटा गया था, जिससे पता चलता था कि ये दो टीले के रूप में नगरों का निर्माण हुआ। और दोनों टीलों का नाम इस प्रकार से रखा गया, दुर्ग और निचला शहर। जो ऊंचाई पर बसा हुआ शहर था उसको दुर्ग कहा जाता था और निचला शहर नाम से ही पता चलता है जो नीचे की ओर स्थित था उसको निचला शहर कहा गया। लोथल में ऊपरी क्षेत्र को दुर्ग कहा गया। लोथल का जो पूरा एरिया था उसको ऊपर ऊपर पड़ने वाले क्षेत्रों को दुर्ग के नाम से जाना गया। कच्छ और सुरकोटा में निचला शहर उपस्थित था। कच्छ के एरिया में देखोगे तो निचला शहर देखने के लिए मिलेगा, पर वहीं पे लोथल के एरिया में ऊपरी शहर दुर्ग की दुर्ग शहर देखने के लिए मिलता है। कच्छ में धोलावीरा में एक प्रकार का पैटर्न भी देखा जाता है, मतलब सेम पैटर्न, अलग तरह का पैटर्न देखा जाता है बाकी जगह से। कच्छ के अंदर में, कच्छ के अंदर में क्या देखा जाता है, तीन भिन्न खंडों में बांटा गया। पूरी जो नगर व्यवस्था थी उसको तीन भिन्न खंडों में बांटकर, अलग-अलग खंडों में बांटकर स्टडी किया गया या बनाया गया, इसके बारे में भी हम देखते हैं। पहला खंड ये रहता है कि किला और दुर्ग जो शब्द था, किला दुर्ग शब्द का प्रयोग उच्च क्षेत्र में स्थित रक्षित इकाइयों के लिए हुआ। जो बड़े-बड़े जो इलाके थे, जो ऊंचाई पे बसे हुए थे, उसके लिए दुर्ग और किला के लिए जैसे शब्दों का उपयोग हुआ, नगरों को नगर जैसे शब्दों का उपयोग किया गया। वहीं पर गढ़ और दुर्ग से प्राचीर ऐसे स्थान थे जहां पर सार्वजनिक कृत्य किए जाते थे। जो भी सार्वजनिक कृत्य क्या होता है, जहां पर आम जनता, आम जनता रहती थी, आम जनता के लिए खुला हुआ था, सभी लोग मतलब उसको यूज कर सकते थे। तो दुर्ग और प्राचीर में ऐसे स्थान भी बनाए गए जहां पे सार्वजनिक कृत्य किए जाते थे। अधिकांश हड़प्पा बस्तियां प्राचीर से घिरी हुई थी। प्राचीर मतलब क्या, किलेबंदी से घिरी हुई थी, पूरी किलेबंदी की गई थी, उसका भी यहाँ पे रखा जाता है ध्यान। साथ साथ में यहाँ पे किलेबंदी का पर्पस क्या बताया जाता है, प्रतिरक्षा मतलब अपनी रक्षा करने के लिए, ठीक है, प्राकृतिक आपदाओं से सुरक्षा और सुरक्षा प्रतिरोध के लिए प्राचीर को मजबूत बनाने का कार्य किया जाता था और इस तरह से निर्माण उसका किया जाता था। मोहनजोदड़ो में शिल्पकाय चबूतरे का निर्माण किया गया। चबूतरे होता क्या है कि घर बनाने से पहले जो चबूतरे किए जाते थे, बनाए जाते थे, उसका निर्माण किया जाता था और अलग-अलग तरीके से इसको दिखा जाता था। चबूतरों का निर्माण कई बार पर्पस क्या होता था, लोगों के बैठने के लिए। कई बार घर बनाने से पहले चबूतरों का निर्माण किया जाता था जिससे घर का बेस बन सके, ठीक है, एक तरह से बाउंड्री दिल्ली के अंदर में हम कहते हैं तो बाउंड्री बन सके, इसके लिए भी चबूतरों का निर्माण किया जाता था, ठीक है। शिल्पकाय चबूतरों का निर्माण किया जाता था जिसमें मेन पर्पस कई बार बताया गया कि बाढ़ से सुरक्षा भी इससे मिलती थी।
हड़प्पा में चबूतरे सुखाई ईंटों से निर्माण की जाती थी, जो सूखी हुई ईंट होती थी उनसे इनका निर्माण किया जाता था। छोटी बस्तियों में भी चबूतरों का निर्माण देखने के लिए मिलता है। ऐसा नहीं था कि जैसे आप दुर्ग को स्टडी करते हो, दुर्ग वाला क्या था कि ऊंचाई पे बसा हुआ था, एक तरह से माना जाता है कि वो एलिट वर्क के लिए था। तो एलिट वर्क को आप स्टडी करते हो, एलिट किले को स्टडी करते हो, तो वहाँ पे देखने के लिए मिलेगा चबूतरे। तो काफ़ी हद तक दोनों जगह, चाहे उचले दुर्ग शहर की बात करो चाहे निचले शहर की बात करो, दोनों के अंदर में काफ़ी हद तक सिमिलरिटीज देखने के लिए मिलती हैं भवन निर्माण के अंदर में, नगर निर्माण करने की व्यवस्था में। ईंटों का उपयोग किया गया था, जिसमें पक्की ईंटें, कच्ची ईंटों का उपयोग किया जाता था, मिट्टी वाली जो ईंटें होती थी उनका उपयोग किया जाता था। साथ साथ में ईंटों का निर्माण, जैसे नीचे में जब बेस बनाया जाता था तो कच्ची ईंटों से ही बनाया जाता था, और उसके बाद में वहाँ पे धीरे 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 वो पक्की ईंटों का उपयोग किया जाता था। और घर बनाने से पहले चबूतरों का निर्माण किया जाता था, घर के साथ साथ में नालियों का निर्माण किया जाता था, नालियों की निकासी की व्यवस्था की जाती थी। इस तरीके की चीज़ें भी हमें यहाँ पे देखने के लिए मिलती है। आगे हम इनके बारे में भी डिटेल में समझेंगे, जिससे हमें पता चलेगा कि किस प्रकार से नगरों का निर्माण किया जाता था, और इसको हम पढ़ेंगे योजना वाले टॉपिक के अंदर में। योजना की बात करते हैं तो नॉर्मली क्या रहता है कि किस तरह से भवनों का निर्माण हुआ, उसकी क्या योजना थी। अगर देखो हम कोई भी काम करते हैं, घर बनाते हैं, कोई भी बंदा घर बनाता है, तो सबसे पहले अपने माइंड में सोचता है ना कि यार मैं इधर रूम दूंगा, इधर किचन दूंगा, इतना बड़ा रूम चाहिए, इतना बड़ा किचन चाहिए, इस तरीके से जीना निकालूंगा, इस तरह से सीढ़ी निकालूंगा, ये सोचता है, सब सिंपल सी बात है। तो हड़प्पा के अंदर में जो नगरों का निर्माण हुआ वो दो विधि से हम समझ सकते हैं। पहली विधि को हम कहते हैं रैंप विधि, ठीक है, और दूसरे को कहते हैं स्टेप विधि। रैंप विधि होता क्या है? रैंप विधि के अंतर्गत एक गांव से शहर में प्राकृतिक विकास की परिकल्पना की जाती है। किस तरह से एक गांव शहर में बदल रहा है, उसका प्राकृतिक विकास किस प्रकार से हो सकता है, उसको उसकी परिकल्पना करके रैंप विधि के अंतर्गत हम स्टडी करते हैं। रैंप विधि के अंदर में क्या हो जाता है कि धीरे धीरे राजनीतिक केंद्र, आर्थिक बाजार और धार्मिक अनुष्ठान का निर्माण किया जाता है। ये नहीं होता कि एक बार में ही बना दिया हो गया, धीरे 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 प्रोसेस के साथ में बनता चला जाता है। इसका एग्जांपल भी मैं अभी आपको दूंगा, पर हम दूसरा वाला भी समझते हैं। सबसे पहले यहाँ पे हम बात करें स्टेप विधि का, जो दूसरा विधि है, किसी भी नगर नगरवाद को हमें समझने के लिए कोई भी हम नगर को स्टडी करते हैं तो दो ही विधि से पढ़ते हैं। रैंप विधि जिसके अंदर में क्या किया जाता है कि एक गाँव से शहर में कैसे बदला, ठीक है, उसका प्राकृतिक विकास क्या है। प्राकृतिक विकास में क्या होता है कि स्लो स्लो विकास करता है, बहुत धीरे धीरे विकास करता है, टाइम के साथ में विकास करता है, उसको हम प्राकृतिक विकास के तौर पर जानते हैं, उसको हम रैंप विधि के अंदर में स्टडी करते हैं। अब हम जब बात करते हैं स्टेप विधि की, तो स्टेप विधि के अंदर में क्या आता है कि एक नगरीय केंद्र का अचानक से विकास होना, ठीक है। कई मामलों में नगरीय केंद्र, नए नगरीय केंद्र जो होते हैं, तीव्र सर्जन की कल्पना करती है, और इसके अंदर में योजना में चबूतरे बताते हैं कि संभवतः हड़प्पा निर्माण पूर्वी और योजना के अंग बने होंगे, पूर्वी इसकी योजना के अंग बने होंगे। देखो किस तरह से होता है, मैं समझाता हूं आपको।
दो है, एक होता है कि स्लोली स्लोली विकास किया, धीरे धीरे भी करके विकास किया, दूसरा क्या होता है तेजी से विकास कर गया। अब देखो कैसे कैसे दोनों के एग्जाम्पल बताता हूँ। मैं जिस जगह दिल्ली में रहता हूँ, दिल्ली के बुराड़ी क्षेत्र में मैं रहता हूँ, तो यहाँ पे क्या हुआ, आज से पंद्रह साल पहले यहाँ पे घर नहीं था आसपास में, ठीक है। तो घर नहीं था तो क्या था कि दो चार घर थे, तो आपस में उतना ज़्यादा बोलचाल भी नहीं था, कोई ग्रुप भी नहीं था, कोई वेलफेयर सोसाइटी भी नहीं बनी हुई थी, ठीक है, कोई राजनीतिक दल नहीं था, कोई गली का प्रधान, कोई मोहल्ले का प्रधान, कुछ नहीं था ऐसा, नॉर्मल अपना खा पी रहे थे, जी रहे थे। पर जैसे जैसे भीड़ बढ़ती गई, पंद्रह साल के अंदर में क्या हुआ कि कम से कम यहाँ पे पंद्रह हज़ार से ज़्यादा मकान बन गई, एक पूरे एरिया के अंदर में मान के चलते हैं, एक छोटा सा एरिया के अंदर में पंद्रह हज़ार से ज़्यादा मकान बन गए। अब क्या हुआ, पंद्रह हज़ार मकान के अंदर में पंद्रह कम से कम आपके एम वो दिख जाएंगे जो गली के प्रधान बन के घूमते हैं, नेता सब वो बन गए, ठीक है। कोई सचिव बन गया, कोई वेलफेयर सोसाइटी खोल लिया, किसी ने आर डब्ल्यू स्टार्ट कर दिया, तो अलग अलग तरीके से क्या हुआ, गठन हो गया। ये राजनीतिक केंद्रों का निर्माण होता है। बाजार लगने लग गए, पहले वीकली बाजार, सोम बाजार, मंगल बाजार, इस तरह से लगने लग गए, तो ये आर्थिक बाजारों का स्टार्ट हो जाता है। फिर भाई पंद्रह हज़ार घर बने हैं तो उसके लिए मंदिर, धार्मिक अनुष्ठानों की जरूरत पड़ेगी, तो अलग अलग तरह के धार्मिक जगहों का भी निर्माण किया जाने लगा। तो इस तरीके से क्या हुआ, पंद्रह साल का टाइम लिया, धीरे धीरे करके विकसित होता चला और अभी भी विकसित हो ही रहा है। तो ये पूरा प्रोसेस के साथ में विकसित हुआ। पर वहीं पर हम दूसरे वाले स्टेप विधि के अंदर में बात करें तो यहाँ पे स्टडी क्या करते हैं कि मान लो अचानक से कोई जगह है, पूरा एक प्रॉपर एक जगह है, एरिया है, ठीक है, और वहाँ पर एक केंद्र बनाया गया, राजनीतिक केंद्र, नगरीय केंद्र का केंद्र बनाया गया, उसको बहुत ज़्यादा विकसित किया गया। उस विकसित करने की प्रक्रिया में मान लो दो साल चार साल लगा, पर एक ही जगह को विकसित किया ना, अब उसके कारण से क्या हुआ, पूरा आसपास का जो क्षेत्र है बहुत ज़्यादा तेजी से विकसित कर गया, उसकी कल्पना भी आप नहीं कर सकते, ठीक है। तो इस तरीके से जब विकसित विकसित होता है तो उसको हम कहते हैं स्टेप विधि के अंदर में हम उसको स्टडी करते हैं। तो हड़प्पा सभ्यता के अंदर में इन दोनों विधि का उपयोग क्या है, तो यहाँ पे दोनों विधि का उपयोग इस तरीके से कि जो भी नगर मिले हैं, इतिहासकार जब स्टडी करता है तो ये जानने की कोशिश करता है कि ये रैंप विधि की तरह विकसित हुए हैं या स्टेप विधि की तरह। स्टेप विधि के अंदर में क्या होता है कि एक जगह को केंद्र मानकर कि भैया ये सेंट्रल पॉइंट है, इसको आधार मानकर, इसको केंद्र मानकर पूरा विकसित हुआ होगा, ये मानकर चलता है। और रैंप विधि के अंदर में मानता है कि धीरे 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 करके विकसित हुआ होगा, ठीक है। स्टेप विधि का आप सबसे बड़ा एग्जांपल लेके चलोगे ना, जो तेलंगाना और जो तमिलनाडु पूरा जो हैदराबाद को राजधानी को लेकर जो आपस में लड़ाई होता है, ठीक है, तो मानोगे जब उनकी नई राजधानी बनाई जा रही थी, अमरावती जैसे बन रही थी और कुछ भी जो दूसरा बन रहा था, तो उसके अंदर में यही था कि एक नई जगह को स्टैब्लिश करना था, तो नई जगह ढूंढी गई, वहाँ पे स्टैब्लिश किया गया, उसके हिसाब से वहाँ पे ज़रूरत की चीज़ें रखी गई और जैसे ही रखा गया वो अपने आप विकसित हो गया, ठीक है। तो वो स्टेप विधि का एक सबसे बड़ा एग्जाम्पल देखा जाता है। अभी मेरे माइंड में वही था, और बाकी एग्जाम्पल आप अगर आपके पास कोई हो और हो स्टेप विधि रैंप विधि का एग्जाम्पल तो कमेंट में जरूर बताइएगा, देखते हैं कितने Students को पता है रैंप विधि और स्टेप विधि समझ में आया नहीं आया, और एग्जाम्पल के थ्रू आपको समझ में आएगा। आगे इसके अंदर मैं बात करूँ सड़कों और नालियों की विशेषकर ग्रिड योजना के माध्यम से मतलब निर्माण किया। ग्रिड योजना क्या होता है, आपने मैथ की कॉपी देखी है, इस तरह से जो होती थी, ये सारी ग्रिड योजना के अंदर में आती है। ग्रिड योजना क्या होता है कि हर एक लाइन एक दूसरे को 90 डिग्री के कोण पे काटता है, समकोण पर काटता है। तो सड़कों और नालियों का जो निर्माण किया गया था वो ग्रिड योजना के माध्यम से हड़प्पा के अंदर में देखा जाता है। और ये नहीं है कि सिर्फ ये दुर्ग किले के अंदर में दिख रहा है, ये निचले शहर के अंदर में भी देखने के लिए मिलता है। तो दोनों जगहों पर ग्रिड पद्धति की अपनाया गया, ग्रिड पद्धति को अपनाया गया। जिस ग्रिड पद्धति के अंदर में सड़क और नालियों का निर्माण किया गया, इसके अंदर में क्या होता है कि हर एक लाइन एक दूसरे को 90 डिग्री के एंगल पे काटती थी। मोहनजोदड़ो के अंदर में उत्तर दक्षिण में जो सड़कें थी वो पूर्व पश्चिम सड़कों की तुलना में अधिक स्पष्ट थी। पूरा साफ साफ समझ में आता था कि हाँ ये सड़कें थी, इस तरीके से सड़कों का निर्माण किया गया। दक्षिण पूर्वी जो दक्षिण और पूर्व की जो सड़क थी वो दक्षिण उत्तर दक्षिण की सड़कों के मुकाबले में पूर्व पश्चिम की सड़क ज़्यादा अच्छी देखी गई। ठीक है, नगरीय सुविधा का प्रावधान, जो नगर निर्माण करते समय नगर के जो लोग थे, नागरिकों की जो सुविधा थी, उसका प्रावधान करने की व्यवस्था की गई, नागरिकों की सुविधा का। पक्की ईंटों का उपयोग किया गया नालियों की विस्तृत प्रणाली को बनाने के लिए, उसका उपयोग करने के लिए। नालियों का निर्माण का प्रमुख मार्ग साधन बनी। ठीक है, नाली जो थे नगर निर्माण के अंदर में, नाली जो नालियों का निर्माण किया गया वो नगरों के निर्माण के लिए बहुत ज़्यादा प्रमुख आधार के तौर पर देखा गया। दिल्ली का विकास हुआ। दिल्ली का विकास प्रॉपर तरीके से आज तक कभी हो ही नहीं पाया, क्योंकि जो जल निकासी की व्यवस्था है दिल्ली के अंदर में कभी भी आज तक इंतजाम किया ही नहीं गया। अभी भी सीवर बनाया जा रहा है, मिनी सीवर बनाया जा रहा है, पर प्रॉपर तरीके से सही तरीके से बन ही नहीं पा रहा जो होना चाहिए। जबकि यहाँ पे हड़प्पा सभ्यता को जब आप स्टडी करोगे तो समझ में आएगा कि नगर घर बनने से पहले ही नाली जैसी व्यवस्था बनाई गई थी, जिससे जल को निकासी किया जा सके, नालियों को गंदे पानी को निकासी की व्यवस्था अपनाई गई थी। सार्वजनिक नालियों को घर के नालियों से जोड़ा गया, जो बाहर की मेन नालियाँ होती थी उसको घर के नालियों से जोड़ा गया, जिससे घर का पानी डायरेक्ट मेन नालियों में मिल जाए, ये देखा गया। निकास प्रणाली एक महत्वपूर्ण व्यवस्था व्यवस्था थी, जिसमें गंदे जल को गड्ढे और मेन हॉल जो सीवर होते हैं उसके अंदर में डाला जाता था। ठीक है, हड़प्पा नगरों में पेयजल की व्यवस्था थी। गंदे जल को डालने के लिए हौद खोदी जाती थी, खोद कर उसको मेन हॉल जैसा बनाया जाता था, उसी के अंदर में गंदा पानी आकर इकट्ठा होता था। पेयजल की व्यवस्था हड़प्पा सभ्यता के अंदर में थी, उसके लिए अनेक कुओं का निर्माण किया गया था हड़प्पा सभ्यता के अंदर में, और हर एक घर में कुआँ देखा जाता था। और कुआँ जो क्या होता था, मुख्य दरवाजे के आसपास में ही कुएं का निर्माण किया जाता था। भवन निर्माण की योजनाओं में एक पहलू मानक ईंट के आकार को भी माना जाता है कि ईंट का आकार भी देखा जाता है एक योजना, मतलब हर एक तरह की अलग अलग तरीके के ईंटों का उपयोग किया जा रहा था। पक्की ईंटों का उपयोग मोहनजोदड़ो के अंदर में हमें देखने के लिए मिलता है। लोथल की नगर योजना जो थी उत्कृष्ट मानी जाती है कि सबसे अलग विभिन्न प्रकार की उत्कृष्ट योजना के आधार पर हम लोथल की नगर योजना को मानते हैं। आगे यहाँ पे हम बात करेंगे दोस्तों तो स्थानों के प्रयोग का, जिसके अंदर में दो तरह के प्रयोग आते हैं, घरेलू और गैर घरेलू। गैर घरेलू होते क्या हैं? घरेलू समझे, सबसे पहले समझे तो जो घर के लिए उपयोग हो रहे हैं, जो अपने पर्सनल यूज के लिए उपयोग कर रहे हैं तो घरेलू के अंदर में आ जाते हैं। गैर घरेलू वो होते हैं जो सार्वजनिक चीजों के लिए उपयोग कर रहे हैं, जिसमें सभी का अधिकार है। आपने रोड बनाया तो उसमें मेरा अपना पर्सनल अधिकार तो नहीं है ना, गवर्नमेंट ने रोड बनाया, कोई भी चल सकता है, ठीक है। आपने अक्सर फिल्मों में लड़ाई होते उस समय देखा है कि तेरे बाप का रोड ऐसा करके बोलते हैं, तो मतलब वो क्या है, ये बोलने का मतलब ये है कि सार्वजनिक रोड है ना, मेरे बाप का ना तेरे बाप का ना किसी और के बाप का, मतलब कि सार्वजनिक, वो गैर घरेलू उपयोग के लिए तो सभी लोग उसका उपयोग कर सकते हैं। हड़प्पा संस्कृति केंद्रों के अंदर में दो श्रेणियों के अंदर में बांटा जा सकता है, घरेलू और गैर घरेलू। गैर घरेलू समझ में आता है जिसका उपयोग सार्वजनिक हो, और घरेलू जिसका उपयोग पर्सनल हो, उसको हम घरेलू के तौर पे देखते हैं। दुर्ग में सार्वजनिक स्थापत्य पे जो मतलब दुर्ग को जब आप स्टडी करते हो, दुर्ग नगर को स्टडी करते हो, तो वहाँ पे ज़्यादातर सार्वजनिक स्थल देखने के लिए मिलते हैं और गैर घरेलू प्राकृतिक रूप से उसको स्वीकार किया जाता है। सार्वजनिक स्थल कैसे, स्नानागार बनाया गया, सार्वजनिक स्नाना स्नानागार होगा, बड़ा सा स्विमिंग पूल, ऐसा तो होगा नहीं कि वो एक ही पर्सन का है और जाके वो कर रहा है वहाँ पे नहा धो रहा है, वो सार्वजनिक थे। इसके लिए कुएं का निर्माण जो बाहर किया जाता था, तालाबों का निर्माण किया जाता था, नालियों का निर्माण किया गया, रोडों का निर्माण किया गया, वो क्या होते थे, सार्वजनिक होते थे, इसके कारण से उसको गैर घरेलू संदर्भ में रखा गया। निचले निचले शहरों को जब आप स्टडी करते हो तो वहाँ पे घरेलू संरचनाओं के साथ साथ गैर घरेलू संरचनाओं के भी साक्ष्य मिलते हैं, पर दुर्ग के अंदर में ज़्यादातर गैर घरेलू संरचनाओं के ही साक्ष्य हमें देखने के लिए मिलते हैं। मोहनजोदड़ो में विशाल स्नानागार, हड़प्पा के आना अनागार मतलब जहाँ पे अन्न रखा जाता था, और विशेषीकृत कृत्यों के केंद्रों के रूप में देखा जाता है। दुर्ग विशेषकृत सार्वजनिक बड़े कार्य बड़े कार्य बड़े पैमाने पर किए जाते थे, भंडारण सुविधा को लेकर और धार्मिक अनुष्ठानों तक के लिए प्रयुक्त होने वाले स्थान थे। मतलब दुर्ग के जब हम स्टडी करते हैं तो दुर्ग के अंदर में क्या देखते हैं कि ज़्यादातर जो कार्य थे वो सार्वजनिक कार्य के आधार पर नगरों का निर्माण किया गया, जिसमें भंडारण की सुविधा को लेकर बात करो चाहे धार्मिक अनुष्ठानों की बात करो, ये सारी चीज़ें क्या है, किसी एक का अधिकार नहीं होता। कोई मंदिर बना तो उस पर ऐसा तो है नहीं कि मेरा मोनोपोली है भैया, मैं इस मंदिर में किसी को जाने नहीं दूंगा, ये मेरा ही मंदिर है, उसमें कोई भी जा सकता है। तो धार्मिक अनुष्ठानों के आधार पर, भंडारण सुविधा के आधार पर, ठीक है, स्नानागारों के आधार पर, इस तरह की चीज़ों का भी निर्माण किया गया जो सार्वजनिक थे और गैर घरेलू के अंदर में उसको हम रख के चलते हैं। इसमें धार्मिक अनुष्ठान कराने वाले आवास भी थे, जैसे कोई आवास धार्मिक अनुष्ठान हो रहा है तो उसके लिए अलग से निर्माण किया गया था। राखी गढ़ी में दुर्ग में पोडियन या चबूतरा का निर्माण, पोडियम या चबूतरा का निर्माण किया जाता था। हवन कुंड का एक कतार भी वहां पे देखने के लिए मिलती है। लोथल में दुर्ग, लोथल में जो नगर थे वो दुर्ग हवन कुंड भी वहां पे मौजूद है कि किस तरह से हवन कुंड, हवन कुंड मतलब क्या, जहां पे यज्ञ की व्यवस्था की जाती होगी उसको हम हवन कुंड के तौर पे देख के चलते हैं और गैर घरेलू संदर्भ में रखते हैं, क्योंकि वो किसी एक व्यक्ति का नहीं होगा, किसी एक पर्सन का नहीं होगा, इसके कारण से उसको हम गैर घरेलू संदर्भ में रखते हैं। सड़कों और नालियों का जो निर्माण था वो भी सार्वजनिक माना जाता है, गैर घरेलू संदर्भ में उसको एक्सेप्ट किया गया। साथ साथ में बस्तियों से होकर वो सारी सड़कें नालियां गुजरती थी। अनेक मामलों में जो संचार के माध्यम होते थे वो मोहन संचार के माध्यम के रूप में सड़कों का उपयोग किया जाता था। संचार का माध्यम का एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए, अपनी बात को पहुंचाने के लिए उसका उपयोग किया जाता था। सड़कें जो मोहनजोदड़ो में इसके जो स्पष्ट प्रमाण मिलते हैं कि किस तरह से घरेलू और गैर घरेलू का उपयोग किया गया। कब्रिस्तान को भी घरेलू संदर्भ में माना गया। अब कब्रिस्तान को घरेलू क्यों माना गया, ये एक बहुत बड़ा टॉपिक है, अगर आप सही से समझो तो। क्योंकि कई बार जो बच्चे होंगे ना इस लाइन को पढ़ेंगे, बोलेंगे सर कब्रिस्तान को आप घरेलू कह रहे हो, कैसे घरेलू हो सकता है, जबकि आपने अब स्टार्टिंग में कहा कि घरेलू मतलब जो पर्सनल हो और गैर घरेलू मतलब दूसरे का हो। तो कब्रिस्तान में तो ऐसा है नहीं कि मैं अपने बाप का है कि भैया मेरा ही है बस कब्रिस्तान, दूसरे का नहीं होगा। तो नहीं, बिल्कुल गलत आप सोच रहे हो। कब्रिस्तान मतलब अपने बाप का ही है। क्यों? क्योंकि हड़प्पा में क्या होता था कि जो हड़प्पा में मरते थे लोग ना, मृतक होते थे, तो उनको कई बार निवासों के अंदर में ही दफनाया जाता था, जो उनके निवास स्थान होते थे उसी के अंदर में दफना दिया गया उसको, ठीक है। तो उसके कारण से वो कब्रिस्तान के तौर पे ही जाना जाएगा, ठीक है। और उसी को हम यहाँ पे जो कब्रिस्तान के तौर पे जाना जा रहा है, ठीक है, तो उसके कारण से हम इसको घरेलू संदर्भ में रखते हैं। पर वहीं पर धीरे धीरे चीज़ें चेंज होती हैं और निवासों से दूर स्थान पर दफनाया जाता है, ठीक है। जब दूर दफनाया जाने लगता है तो उसको हम गैर घरेलू संदर्भ में कब्रिस्तान को लेकर जाते हैं। कच्छ में धोलावीरा में सार्वजनिक स्थल का प्रयोग सार्थक रूप में किया गया। किस तरीके से सार्वजनिक स्थल बनेंगे, किस तरह से उसका उपयोग होगा, ये देखने के लिए कच्छ और धोलावीरा के अंदर में देखने के लिए मिलता है। प्राचीर के निकट, प्राचीर मतलब क्या, जो किलेबंदी की जाती थी, दीवार खड़ी की जाती थी, उसके निकट में विशाल जलाशय और तालाब बनाए जाते थे, ये भी गैर घरेलू है। कुछ तालाबों की दीवारें पक्की होती थी, पक्की ईंटों से दीवारों का निर्माण किया जाता था, ठीक है। जलाशय में जाने के लिए सीढ़ियों का निर्माण किया जाता था। ये सारी सार्वजनिक, ऐसा है नहीं कि एक बंदे का होगा। लोथल में एक बड़े जाल संग्रहण का उपयोग गोटी बा, बाड़ा के रूप में किया जाता था। मोहनजोदड़ो में विशाल स्नानागार का प्रयोग धार्मिक अनुष्ठानों के रूप में किया जाता था, जो स्नानागार बनाए जाते थे उनका, ठीक है, स्विमिंग पूल एक तरह से। धोलावीरा में दुर्ग का स्थान का प्रयोग जो होता था स्टेडियम के रूप में किया जाता था। जो दुर्ग में बड़े बड़े स्थान होते थे उसका स्टेडियम के रूप में किया जाता था, जहाँ पे खेल जैसी व्यवस्था का भी अनुमान लगाया जाता है। और इसमें एक बंदे का स्टेडियम तो होगा नहीं, इसके कारण इसको हम गैर घरेलू संदर्भ में रखते हैं। जब हम बात करते हैं कि स्थानों का प्रयोग घरेलू संदर्भ में किस प्रकार से हुआ, तो यहाँ पे मान के चलते हैं कि हड़प्पा नगरों में स्थान का प्रयोग बड़े पैमाने पर किया गया। किस तरीके से उपयोग किया गया, तो घरेलू और गैर घरेलू। गैर घरेलू के अंदर में तो आ गया जो सार्वजनिक चीजें थी, पर जो घरेलू के अंदर में क्या आता है कि खुले स्थान के रूप में आंगन को छोड़ा गया, वो घरेलू संदर्भ में माना गया। अब देखो जो बड़ा जगह था तो उसको हमने मान के चला अंदाज से कि ये गैर घरेलू है, पर घरों के अंदर में क्या होता था कि चारों तरफ से घर बनाए जाते थे, रूम बनाए जाते थे और बीच में आंगन को छोड़ा जाता था, बड़े से आंगन को, उसको भी हम घरेलू संदर्भ में देखते हैं। चारों ओर उसके कमरे बने होते थे। कमरों की जो अवस्था होती थी प्रवेश करने के तौर तरीके इन्हें दो प्रकार से बांटा जाता था, ठीक है। जैसे कमरों के अंदर में एंटर करने के लिए दो तरीके से बांटा जाता था, परागमन और अंतस्थ करके माना जाता था। परागमन में कमरे के अंदर में एक से अधिक द्वार होते थे, ठीक है, एक रूम के अंदर में एक से अधिक द्वार होते थे, जबकि अंतस्थ कमरे के अंदर में, अंतस्थ कमरे कौन कौन से होते थे, शौचालय और स्नानागार जैसे में, उसमें सिंगल डोर जैसी व्यवस्था होती थी।
सीढ़ियों की उपस्थिति से ज्ञात होता है कि एक से अधिक तल के मकान होते थे, मतलब मंजिला मकान होते थे, एक फर्स्ट फ्लोर सेकंड फ्लोर जैसी व्यवस्था देखने के लिए मिलती है। इसके बारे में हमें जानकारी कैसे मिलती है? तो सीढ़ियों से, क्योंकि सीढ़ियों का निर्माण किया गया था तो ये मान के चला जाता था कि ऊपर भी लोग शायद रहते होंगे। अधिकांश घरों में एक स्नानागार हुआ करता था जहाँ पे वो लोग नहाने के लिए उसका उपयोग करते थे। जो सार्वजनिक स्नानागार था वो सभी लोगों के लिए ओपन रहता था, सभी लोग वहाँ पे उसका उपयोग कर सकते थे। नालियाँ और सड़कों का जो निर्माण था वो नालियाँ और सड़क से जुड़ी हुई थी, मतलब साथ साथ में निर्माण किया जाता, घर बनाने के साथ साथ में नालियाँ और सड़कों का निर्माण भी किया जाता था। कुछ स्थलों पे जो स्थानीयकृत जो होती है उसकी विभिन्नताएं देखने के लिए मिलती हैं, जैसे बनावली और पश्चिम दीवार। बनावली में पश्चिमी दीवार जो होती थी वो मोटी देखी जाती थी। इससे सटे कक्ष का प्रयोग भंडारण के लिए किया जाता था, तिजोरी के रूप में किया जाता था। जैसे मान लो इस रूम का दीवार बहुत मोटा है तो उससे सटे हुए जो रूम होते थे उसका इस उपयोग किया जाता था किसके लिए, तिजोरी के रूप में, भंडारण के रूप में, जहाँ पे भंडार गृह के रूप में उसका उपयोग किया जाता था। मोहनजोदड़ो में जो बसावट थी सड़क से सीधा प्रवेश नहीं किया जा सकता था, ठीक है। लोथल में घरों का पैटर्न समान नहीं था, एक समान नहीं था, अलग अलग पैटर्न के तौर पे देखा गया। घरों के बीच में खाली स्थान छोड़ना लोथल के अन्य नगरीकरण का बसावट से भिन्न था, ठीक है। खाली स्थान छोड़ा जाता था वहां पे घरों के बीच में। कई स्थानों पर घर बनाने के लिए कच्ची ईंटों का प्रयोग किया गया, जिससे में गुजरात और लोथल के रंगपुरा माना जाता है, जहाँ पे कच्ची ईंटों का प्रयोग किया गया घरों के निर्माण के लिए। नालियों का निर्माण पक्की ईंटों से किया जाता था। हड़प्पा और मोहनजोदड़ो में सार्वजनिक भवन बनाने के लिए पक्की ईंटों का उपयोग किया गया। सुरकोटा में पत्थर के घर पत्थर से बने। सुर सुरकोटा सुरकोडा में सुरकोटा में घरों का निर्माण पत्थरों से किया गया। फर्श पर कच्ची ईंटें का लगाया गया। जो फर्श होती थी घर में उसके ऊपर कच्ची ईंटों का निर्माण किया गया, लगाया जाता था। कुछ दीवारों में चूने के प्लास्टर भी लगाए जाते थे। कमरों में दीवारों के साथ साथ सामान रखने के लिए भी ताक बनाया जाता था, जिसे हम रेक बोलते हैं, स्लेब बोलते हैं, उसका भी निर्माण किया जाता था। ताक बोलते हैं बिहार में, आप ताक जो बिहार लोग होंगे ना, जो बिहार के स्टूडेंट्स बिलोंग करते हैं, यूपी से बिलोंग करते हैं, उनको समझ में आ रहा होगा ताक कहते किसे हैं। जिसको पता है वो कमेंट करके बताना, देखते हैं कि कितने लोग बिहार से बिलोंग करते हैं और किसको इस वर्ड के बारे में पता है। हड़प्पा नगरों में जो प्रारंभ में मोटी दीवार होती थी, धीरे धीरे समय के साथ में वो पतली बनती चली गई, धीरे धीरे समय के साथ परिवर्तन हुआ और पतली होती चली गई। हड़प्पा में एक टीले पर चबूतरे का, चबूतरे के समीप में फूस की झोपड़ियां पाई गई, ठीक है, जहाँ पे ये समझ में आया कि फूस की जो झोपड़ियां होती थी किस तरह से निर्माण किया जाता था, किस तरह से वो विकसित हो रहे थे, इसका भी हमें प्रमाण देखने के लिए मिल जाता है। तो दोस्तों ये पूरा टॉपिक हमारा यहाँ पे खत्म होता है MHI-10 Lesson-6 का, ठीक है। इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगर हम इसके बारे में एक थोड़ा सा दो मिनट का समझें कि अगर क्वेश्चन आता है हमारा कि हड़प्पा सभ्यता की बस्तियों के विस्तार और संरचना को बताइए, तो किस तरह से डिफाइन करोगे। सबसे पहले जो इधर मैंने बताया आपको कि हड़प्पा है क्या, उसको आप डिफाइन करोगे एज अ भूमिका के तौर पे उनके, ठीक है, मेन डेफिनेशन के तौर पे। उसके बाद आप एक एक पॉइंट को उठाते जाइए, हड़प्पा सभ्यता का विस्तार किस प्रकार से हुआ, हड़प्पा के नगरों की संरचना किस प्रकार की थी, दीवार, स्थान, चबूतरों के बारे में बताइए।
ठीक है, योजना का प्रश्न, किस तरह से योजना किया गया हड़प्पा सभ्यता को बनाने के लिए, किस तरह से प्लानिंग की गई, ठीक है, स्टेप विधि क्या है, रैंप विधि क्या है, उसको एक्सप्लेन कीजिए। ठीक है, उसके बाद में जो इंपॉर्टेंट यहाँ पे टॉपिक आता है, घरेलू और गैर घरेलू, किस तरह से स्थानों का उपयोग घरेलू और गैर घरेलू संदर्भ में हुआ उसको डिफाइन कीजिए। तो इस तरह से पांच जब आप पॉइंट्स को डिफाइन करोगे ना तो आपको 20 में से 18-19 नंबर तो ईजिली मिल जाएंगे। और ये सारे पॉइंट्स ईजी हैं, आपके बुक से लिए गए हैं, तो आपको समझने में भी आसानी होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम वीडियो एंड करेंगे, बट एक रिक्वेस्ट रहेगा सभी व्यूवर्स से एक बार आपसे वापस से कि मैं vishwajeet singh आप सभी को पढ़ा रहा हूँ Ma History. ठीक है, बहुत सारी वीडियोस मैं ऑलमोस्ट अपलोड कर चुका हूँ Ma History के, कुछ वीडियोस बाकी हैं वो धीरे धीरे समय के साथ मैं अपलोड करता चला जाऊँगा। तो वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगती है, अगर आपको लगता है कि हाँ इस वीडियो से मुझे बेनिफिट हो रहा है, तो आप हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। जहाँ पर The E Nub पर आप अगर लाइक करते हो तो आपको सारे जो एकेडमिक कोर्सेज हैं वो आपको मिलता है एमए का। साथ साथ में अगर आप The E Nub - Info को इन, लाइक करते हो, सब्सक्राइब करते हो, तो यहाँ पर जो भी आपके कॉलेज से जुड़ी इन्फॉर्मेशन होती है, जो भी आपके कॉलेज से जुड़ा हुआ अपडेट होता है, आपको टाइम के साथ में वहाँ पर दिया जाएगा, जिससे आपको बेनिफिट होने वाला है। तो फ्रेंड्स लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, अपने दोस्तों तक पहुँचाएँ। And thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.